वेल्कम बैक नाजवीन आप देख रहे हैं जी गुड मॉर्निंग सेफ सिरी और जुबहर आज इस अपने सेग्मेंट पे हम पंजाब सेफ सिरी अथॉर्टी के हवाले से कुछ बात करेंगे आपको कुछ वीडियो के बारे में बताएंगे आपको हमेशा बताते रहते हैं कि क आपको देखा जा रहा है कोई भी मश्कूक सरगर्मी है उसको देखा जाता है वनफाइफ पे को कॉल अप करते हैं उसको भी ट्रेस किया जाता है आप कैमरास की बदौलत इसके साथ आपको पता है कि इलेक्ट्रोनिक डेटा अनैलिस सेल जो हमारा एजक सेल है वहां पे को अफिशर के हम रही आप आ सकते हैं आपने साथ कोई भी नागाहनी सूरत हाल पेश वड़ा जाती है कोई बी इंसिलेंट अगर पेश आदाता है तो उस हुह बैबेक भी देखा जाता है उस पे आपके तरफ से हमें बहुत अच्छा रिस्पॉंस मिलता है अज़ ऐसी एक स्टोरी आप से हम डिस्कस करेंगे लेकिन उससे पहले आपको दिखाते हैं शहराओं पर पेश आने वाले बाज हादसात हादसे नहीं बलके प्री प्लैन एक्टिविटी होते हैं जैसा कि ये हादसा आप देख रहे हैं सेफ स्टोरी कैमरों में अक्सबंद ये हादसा एक सोची समझी वारदात है बजाहिर नजर आ रहा है कि एक मोटर साइकल सवार सिगलन पर खड़ी कार को पीछे से टक्कर मारता है हुश किसमती से मोटर साइकल सवार और कार में सवार अफ़ाद महफूस रहते हैं मगर टक्कर मारने का मकसद कार सवारों को गाड़ी से बाहर निकालने का एक प्री प्लैन हर्बा है जैसे ही मोटर कार सवार बाहर निकलते हैं तो मोटसाइकल सवार दाएं बाएं रजगम होने का फाइडा उठाता है और पिस्टल से फारिंग करके लूटने की कोशिश करता है जो ही मोटसाइकल सवार डाकू फायर करता है करीब ही गश्ट पर मामूर डॉल्फिन एहलकार मौका पर पहुंचते हैं शेहरियों को लूटने वाला ये मोटसाइकल सवार पुलिस को आता देकर जाए वकुवा से फरार होने की कोशिश करता है पुलिस ने डाकू का ताकू की और थोड़ी ही दूर जाकर काबू करके हिरास्वत में ले लिया वर्च्वल प्रेटॉलिंग अफीसर ने जाहरन हादसा जबके हकीकतन लूटने की सवारदात का बारीग पीनी से सेफ सिटी कैमनों की मदद से जायसा लिया तो ये हकीकत आशकार हुई कि मोटसाइकल सवार सुबसे शिकार की ताक में मकसूस रोड़ पर कभी आटो रिक्षे से टक्राने तो कभी रोड़ पर मौझूद दूसरे मोटसाइकल सवार को रोकने की कोशिश करता है इसी सिगनल पर वारदात से कबल मोट साइकल सावार ने एक दूसरी गाड़ी को लूटने की निये से जाइजा लिया मगर जब तसली ना होई कि उसमें लूटने वाला कुछ नहीं तो चलता बना ये मनाजर भी सेफ सिटी कैम नों ने डिकार्ट की पुलिस के रिकार्ड चेक करने पर पता चला के मुल्जिम मुतादित संगीन वारदातों में मतलूब और रिकार्ड याफ्ता है पुलिस ने मुकदमा दर्ज करते हुए तफ्तीश का आगाज कर दिया है शेहरियों से दर्खास्त है दुराने सफर या सिगनल पर कोई आपकी गाड़ी को हिट करे तो सुनसान रोड पर गाड़ी से बाहर हरगिस ना निकले ये कोई सोची समझी लूटने की कारवाई हो सकती है लेहाजा इसी मश्कूग घड़ी में पुलीस मदद हासिल करने के लिए वन फाइफ पर इतलाते हैं पंजाब पुलीस और सेफ सिटी आपकी हिफाज़त के लिए हर दम कोशा जी ना नाजरीन जैसा कि आपने देखा इस वीडियो को इस वीडियो को मैं आपको यह बताता चलूँ के लाखों लोग अब तक देख चुके हैं और इस वीडियो में बड़ी टेक्निकालिटीज हैं आपने देखा होगा कि किस तरह से मुजरिम मोटर सैकल सवार पीछे से आया और आकर उसने गाड़ी को हिट किया बगाएदकी से और हिट करकर यह अपकर लिदम किया gasionot कि जान बूच कर गाड़ी को हिट नहीं किया। थोग उनको यह कि यह हादसा नहीं था यह एक पृएप्लान ती ज्रुमकरने की लिदा से वह अ हिट से बाहर ने जाहरी सी बात है आम तोर पर हम सिगनल्स पर होंगे किसी जगह भी होंगे तो एक मोटसेगल सवार या कोई भी किसी चीज को आगर हिट करेगा तो जो उस सवारी का मालिक होगा है वो गाड़ी हो टॉक जो भी हो तो नीचे जरूर उतरेगा देखने के लिए कि हमारा नुकसा बनाई कितना हुआ है तो वो यही चाहता था यही उसकी सोच थी यही उसकी प्लानिक थी कि वह गाड़ी में बैठे लोग जो शक्स हैं बाहर निकले और फिर वो अपनी कारवाई स्टार्ट करें जैसे ही तहरा वो लोग बाहर निकले हैं इस तरह भी मारे नाजरीन ने वी सिच्वेशन बनाई मैं तब उनको यह रिलाइस करा ना है कि गल्ती से हो गया मेरे से नहीं हुआ जिस तरह अकसर दो कहते हैं कि माजरत जाता हूं गल्ती से हो गया जानमच की नहीं हुआ लेकिन उसकी इंटेंशन कुछ और ही थी फिर जैसे जैसे वह गुफतकुम इन्व किया और खौफ को हरास का उसने महौल कर दिया और गाड़ी से निकलने वाले शक्स को यह कहने लगा कि जो कुछ भी है तुमारे पास वह निकाल दो ताहरा खुश्किस्मिती यह थी कि उसी दुरान ही हमारी पुलिस फोर्स उस जगह पर गष्ट कर रही थी जैसे ही उन्हो करने की भी जरूवत नहीं पेश आई और डॉल्फिन फोर्स वहां सिगनल पर हुआ इस तरह से आप सब ने देखा वीडियो में और फौरी तौर पे उन्होंने इस चीज़ को रियक्शन देते हैं और मौके पहुंच कर जैसी डॉल्फिन को उसने देखा उसने का जी यह त कि दो यह तो डॉल्फिन के हमारे दो जवान ने उनका तकुड किया और इस दुरान फारिंग का तबादला हुआ और एक मोके पर जाकर क्योंके वह जिस बाइक पर था अफसूस की बात यह है उसके लिए अफसूस की बात थी कि हमारे पास एक शुशायन बात थी कि उसकी बाइक की रिफ्तार इतनी तेज ना थी जिसकी वज़ा से डॉल्फन के पास जो मोटर सेकले हैं थांक्स तू पंजाब गौर्वर्मेंट के इनको अच्छी मोटर सेकल दी है जो के ताकूप कर सके बड़ी बहादुरी और निडरी से उन्होंने उस मोटर सेकल सवार को जाकर उन्हें सिकंजे में ले लिया अच्छा और जब पैटरन में चेक किया गया यहां पे पंजाब सेक्टिस अथॉर्टी के वर्शल प्रटॉलिंग ऑफिसर जो उन्ली 4-7 यहां पे इन तमाम एक्टिविटीज पर नजर रखे हुए हैं जब उन्हें उसको बैक ट्रेस किया पूरा पैटरन चेक किया तो पता चला कि वह शखस तो सुबह से ही इस काम में इसके लिए निकला हुआ थे इसका परबस यह था किसी ने किसी मोटसाइकल को गाड़ी को हिट करें और इसी तरह से उन्से चीज़ें बटोरें तो इसी सिगनल पर पहले भी आया बिल्कुल आ पहले आया उसने देखा एक गाड़ी उसको हिट करने की कोशिश की लेकिन उसको लगा कि यह कोई तगड़ी असामी नहीं है और वापस से ला गया और पर दुबारा से आया और यह एक अच्छी चीज थी कि उसको उसने पकड़े भी जाना था हमारे फोर्सी से वहां आना भी था तो यह और इसके साथ साथ मैं नाजीन को यह पताता चलूंगे यह शक्स पहले भी मुतदित वारदातों में इन्वाल्व था दायरा बहुत सारी इस तरह की वारदात कर चुका वा था लेकिन वह एक बात होती है ना के बुराई जितनी मर्जी बड़ी क्यों ना हो जाए एक ना एक दिन अच्छाई गाले बाजाती है और एक ना एक दिन उस बुराई को मुझ की खानी पड़ती है और तैंक्स तो सेफ सिटी कैमरा के जो लहौर शहर लहौर में हर जगा पे में शाहराओं पर पॉइंट्स पे मौजूद है अच्छा वीडियो बनाएगी इसका पॉपस यह था कि आपको बताया जाए कि इस किसम की एक्टिविटीज होती है अगर कहीं आप सिगनल पर खड़े हैं तो कोई पीचे से आपकी गाड़ी को या बाइक को कोई भी आपकी गाड़ी है वही कल है उसको हिट करता है तो जरूरी नहीं कि वहादसा हो अगर आप किसी सुंसान जगापे हैं तो आप खुद ना उतरें आप इमिजरेटली वन फाइफ पर कॉल करें पुलिस को इतला दें ताकि पुलिस मौका पर पहुंचे यह अगारी वीडियो आपको इसलिए दिखाए गी बताई भी गई है हमने शेयर भी ही और पिर आपकी तरफ मकसिद भी यही था इस वीडियो को दिखाने का मकसिद भी यह था कि आपको अगाही मिल सके जिस तरह से भी ताहरा ने कहा कि अगर आप ऐसी किसी जगह वे मौजूद हैं पिछे से किसी ने आपको टक्र मारी है और याद रखें कि वह सुंसान जगा है वहां लोगों कि इत ताहरा कह रही थी कि इस वीडियो को हमने जब ऑन एर किया जब इसको हमने अप्लोड किया मारे नाजरीन देखा हो इसको लाखों की तदाब में व्यूज मिले तो उसमें बहुत सारे लोगों ने अच्छे कुमेंट्स किये दुआई दी कुछ कुमेंट्स मैं आप से शेयर करूंगा और कुछ कुमेंट्स मेरी कॉलीग आप से शेयर करेंगी तो पहला कॉमेंट है जी सेयद ऐले शा का सेयद ऐले शा कहते हैं जी अलहमदुल्ला हमें सेफ सिटी पर हंडर्ड परसंट यानि सौ फिसे जकीन है और बहुत ही बेतरीन काम सरणजाम दे रहे हैं दूसर माशालला हमदुलला वेरी नाइस मौमद अबुबकर कहते हैं सेफ सिटी जिन्दाबाद अब ताहिरा नेक्स कॉमेंट्स आप बताएं किनकी ने क्या क्या कहा है बिल्कुल जी जिस तरह कि आपकी पॉजिटिव कॉमेंट आते हैं आप अप्रिशेट करते हैं बहुत अच् के शियर करते हैं कि फरीद गुलाम साहब ने कहा जी पंजाब फुलिस जिन्दाबाद और वाकिजी जिन्दाबाद इसके बाद आगे अदील मौम्मद साहब का कहना था कि माशालला अला ताला सलामत रखे मौमद जुबैर का कहना था जी गुड जॉब आप सब की हिफाज जो 2427 आपकी खिदमत के लिए कोशह हैं उनको सेल्यूट पेश करते हैं और उसके साथ साथ एक हमारे हैं जी वट्टू वर्ल्ड कॉंसल यह नहीं नाम भी बड़ा सुरत नाम भी बड़ा यूनीक नाम रखा मैंने ने कहा जी माशालला हयाती होए हयाती होए पंजाबी चि आप कहते हैं पुलीस हर तरह से अवाम की हफाज़त की कोशिश करती है अप्रिशेटेट और उसके बाद जो जो कमेंट्स रहे हैं मोताहिरा आप नमारे नाजमें तो बहुत ज्यादा है मैं दिल चाह रहे हैं कि आप से शेयर करूं और शेयर नहीं कर सकते हैं कुछ निकाल सब्सक्राइब करें अगर आपको अपने अड्रेस के बारे में नहीं पता तो आपका सबसे बहुतरीन फीचर यह है कि आप चैट पर एक मैसेज करती है आपकी एक्जेक्ट लोकेशन हमारे पास आजाती है हम पर ड्रस करें अडारों पर ड्रस करें कानून को खुद हाथ में मत लें और यह स्टोरीज बताने का परविज भी यह होता है कि आपको पता चले किस तरह से यह आदारे आपके लिए काम कर रहे हैं और उसके साथ साथ हम आपसे नेक्स सेगमें मिलते हैं स्टेविदास